ऍकी जैया चैनी किजिवेर हाई फ्रेंडस मैं हूँ डॉक्र मुशारा है या एस वीडियो में बात करने वाले है اज इस वीडियों में ईसजी काओ हो जाता है और दूसरा ये क्रेटिनीन बढ़ने का कारण क्या है क्या क्रेटिनीन क्रेटिनी को फेल करता है या क्रेटिनी के फंक्शन के खराब होने के कारण आपका जो है वो क्रेटिनीन का लेवल बढ़ने लगता है उसके अलावा आप कैसे अपने किड्मी को बचा सकते हैं नेचुरल नेचुरल तरीके से सिंप्ली कुछ घरेलू नस्खे अपता के और अपनी आग्तों को बदल के तो आईए शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके लक्षनों के बारे में उन संकेतों के बारे में जो किड्मी पेल होने की शुरुआत में मरीज को आने लगते हैं उनमें जो सबसे पहला लक्षन होता है बहुत है दुस्तों पिशाब की फ्रिक्वेंसी ये यूरिन की फ्रिक्वेंसी चेंज हो जाना पिशाब आपको जल्दी जल्दी आ सकता है या उसकी frequency कम भी हो सकती है बट जो urine की मातर है जो पिशाब की मातर है वो काफी कम होने लगती है उसका color change होने लगता है वो dark color का होने लगती है यह पहला election होता है हाले कि election अगर आपने पानी कम पिया है dehydration है वो temporary हो सकते हैं बट अगर आपको लगतार यह election बना रहे तो फिर आपको alert पर आजाना चाहिए दूसरा मरीज की group कम होने लगती है इसको जी मिचल आने लगता है और शरीर पर आपके सूजन आने लगती है आपका face जो थोड़ा प इस तरह की जो इसको अडिमा कहता है यह डेवलप होने लगता है यह जूसरा बड़ा लक्षन होता है अलाकि पिटिंग अडिमा जो है वो cardiac patient में हाट के patient में भी मिलता है मरीज को थकावट कमजोरी रहने लगती है अब जब क्रटिन का लेवल या यूरिया का लेवल शरी के अंदर बढ़ने लगता है बलट के अंदर बढ़ने लगता है तो मरीज को इच्छिंग लगने लगती है इसकी जह वो थोड़ा ड्राइ मैसूश होने लगती है यह भी किड्नी के लिए उरके शुरुआती लक्षण होते हैं तो तो हमने कुछ समान्य लक्षणों की बात की जिनको मिलते ही इंसंकेतों को देखते ही आपको अलर्ट पर आ जाना चाहिए और अपना किड्नी फंक्शन टेस्ट करा लेना चाहिए किड्नी किड्नी इसको बनाता है तो आपकी जो मस्ल्स जब काम करती है आप जब कुछ काम कर रहे होते हैं तो आपकी मेटबोलिजम की बाद आपकी मस्ल्स से एक करेटिनिन बनता रहा है अभी करेटिनिन आपके बलड में जाता है बलड से फिर आपकी किड्नी का काम होता है जितना भी excess creatinine है उसको बाहर निकाल देना और kidney एक level maintain रखता है आपके creatinine का और बाकी दूछरे waste product अभी तो इतने level तक ही blood के अंदर इसकी मात्रा रहनी चाहिए अब अगर आपकी body के अंदर ये creatinine बनता रहे मगर आपका kidney किसी कारण से ठीक से काम ना करें आपका kidney का function ठीक से काम ना करें या आपकी kidney fail होने लगें तो फिर ये creatinine पूरा नहीं निकल पाता है तो वह वापिस आपके blood में बढ़ता जाता है इस कारण ये फिर further damage करता आपकी kidneys को और इस तरीकी से मरीज kidney failure में चला जाता है और मरीज को dialysis पे जाने जुरूत पढ़ जाती है अगर creatinine के level एक जो उसका balance level है उससे जादा उपर चले जाता है तो अब बात कर लेते हैं कि ये creatinine के level कितने होता है actual में ये मरीज के sex पे male और female में भी थोड़े वारी करते हैं बच्चों और बड़ों में भी थोड़े वारी करते हैं तो एक adult male के अंदर जो creatinine का level है वो 0.7 mg पर DL से लेके 1.3 mg पर DL तक normal माना चाहता है इसी के बीच में ये रहना चाहिए अगर हम female की बात करें तो female के अंदर ये 0.6 से 1.1 mg पर DL होता है creatinine का normal level इतना creatinine आपके blood में अगर इस level के है इसके बीच में तो आपका kidney healthy है चोटे बच्चों में 0-3 से लेके 0.3 mg पर DL तक normal माना जाता है और बड़े बच्चों में यानि के 3 साल से 18 साल तक की उमर के बच्चे हैं उनके अंदर ये 0.5 से लेके 1 mg पर DL तक normal माना जाता है तो अगर ये normal ranges आपके creative function test में creatinine test कराने में आ रहे हैं तो कोई घबरानी की जरूत नहीं है हाँ पर भी आपको अपने kidney को आगे बचा के रखना है kidney को इंगरी से बचा के रखना पड़ेगा तो बात करते हैं कि इसके कारण क्या हो सकते तो इसके क्यों हो जाता है कि अच्छे खासा मरीज अभी को तंदरूस था और अचानक से उसको पता लगता है या कि भी वो test कराता है या उसको इस सब symptoms आने लगते हैं कि kidney ठीक से काम नहीं करता है जो आपके kidney इसको नुक्सान करते हैं और अगर आप नगातार ऐसी दवाईयों का इस्तिमाल करते हैं तो आपके kidney ठीक होने के चांसर बढ़ चाते हैं दूसरी कुछ बिमारियों में जैसे अगर आप high blood patient के मरीज हैं आप cardiac patient हैं अगर आपको blood sugar की बिमारी है तो ये भी आपके kidney ठीक होने का कारण बनते हैं एक तो बिमारी अपने आपके कारण बनती है दूसरी क्यों कि आप जब इनको ठीक करने के लिए दवाईया खाते हैं तो वो भी आपके kidney को नुक्सान करते हैं तीसरा बढ़ती उमर aging भी एक प्रेकी की जैसे जैसे उमर बढ़ती है उस तरीपी से बोड़ी की इस फ़ंक्शन दीरेंज होने लगता है तो old age में जाके लिए जनरली kidney या फिट्नी से काम नहीं करते हैं उसके अलावा आपकी dietary habits अगर आप नमक बहुत जादा खाते हैं अगर आप protein की diet बहुत जादा लेते हैं तो भी आपके kidney function खराब होने के या kidney fail होने के chances बहुत जादा बढ़ जाते हैं उसके अलावा जिसमें बाद की दवाईयां और उसके साथ कुछ chemicals अगर हम कुछ मलावती चीज़े खाते हैं हमें नहीं पता होता हम जो भोजन खा रहे हैं जो दूद पी रहे हैं बाहर का हम जो process food काते हैं उसमें किस तरह की चीज़े इस्तमाल हुए हैं वो भी एक कारण होता है आपके kidney इसको खराब करने का kidney को fail करने का इसके अलावा अगर आपके kidney में कोई बिमारी लग जाती है infection अगर कुछ हो जाते हैं bacterial viral infection अगर आपके kidney की तरफ चले जाते हैं तो वो भी आपके kidney ये function को खराब करते हैं कई बार ये temporary होता है और कई बार आपके infections आपके kidney को पुरी तरह से भी fail कर जाते है और उसके अलावा dehydration कई बार जिसके मरीजों को उल्टी दस लग जाता है या कोई मरीज बहुत वक्तक पानी ना पिए कोई dehydration भी अपने आपके kidney function के फेल होने का ए थ्रेटिलिन के बढ़ने का कारण बन जाता है अगर इन सारे कारणों का आप दूर करके रखते हैं आप अपनी kidneys को नुपसान से बचा सकते हैं उसको फेल होने से बचा सकते हैं इन कारणों को avoid करें और अपने kidneys को healthy बना के रखते हैं आप low salt diet का इस्तमाल करें अपने भोजन में आप citrus roots का इस्तमाल करेंगे अपना blood pressure control रखें अपना blood sugar control रखें दवाईयां समय पेखाएं अगर blood pressure control रहेगा diabetes control रहेगा तो आपकी kidney को उपसान नहीं होगा या कम होगा आपकी जो daily habits हैं उनको सुदा रहे हैं कुछ morning work करें चलना परना जारी रखें blood circulation ठीक रहेगा तो आपके kidney functions भी ठीक रहेंगे smoking ज़र करते हैं तो उसको भी आप treat करें क्योंकि smoking भी kidney injuries करता है उसके लावा आपने आपसे दवाईयां लेने से बचें आप चब भी कोई दवाई लें चाहें वो छोटी सी सरदर्द की डवाईयों को ना लेनी हो अपने डॉक्टर्स की सला मश्यरी पे ही दवाईयों के लिए क्योंकि self-medication की कारण भी कई बार मरीज kidney failure में चला जाता है और यह तो बड़ा मुश्कुल होता है manage करना कोशिश करें कि अपने आपको hydrate रखने पानी जादा से जादा प्रियों लेकिन अगर खराब होने से बचाना है तो जादा से जादा पानी की है dehydration ना होने जितना जादा hydration रखेंगे आपको body के दूसरे function भी ठीक काम करेंगे इसके भी glow करेगी और आपका kidney function भी ठीक रहेगा तो कुछ आप natural diuretics का इस्तमाल कर सकते हैं जैसे green tea black tea बहुत अच्छे natural mild diuretics हैं उसके पर dandelion का आप इस्तमाल कर सकते हैं और जो का पानी है जिसको जो का सक्तू कहते हैं वो भी आपके kidney's के लिए फाइदे बंद होता है वो भी आप इस्तमाल कर सकते हैं उसके भी डायरोसिस का ये काम करेगा कुछ युरानी दवाईया होती है जिसे जवारिष आता है जवारिष जरूरी इसका 7-7 ग्राम आप सुबह शाम इस्तमाल करें आप अगर शुरुआती kidney failure की stage में भी आपका creatinine बढ़ने लगा है तो लगता 40-45 दिन इस्तमाल करने से आप काफी अद तक अपने creatinine level को कम कर सकते है और साथ में अगर आप शरुबत बजूरी भी इस्तमाल कर लेता है 20 ml सुबह और दुपैर में शाम को ना किए क्योंकि इससे रात को आपको यूरन बार बार आएगा तो लिए फराब हो सकते है तो सुबह और दुपैर में 4 बजी से पहले आप इसको इसको इस्तमाल करें लेकिन ये मीठा होता है अगर आप डाइबिटिक है तो इस चर्बत कर इस्तमाल ना करें और अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक घरेलू निस्खा जिसको अगर आप लगातार इस्तमाल तरहेंगे तो आपको पिड्ली के पहल नहीं होंगे ये हैं कुछ बीच इनको मग्ज हम कहते हैं to इसमें आप जिसकी कद्डू हो गया तर्बूज हो गया खर्बूज हो गया तरीमस जएग तो सॉप मिला है इनसब को आप कूट ले पीश ले और इसको फिर आप तो शैय्द बनाके भी इसको कर सकते हैं इसका शेत्छ्वड बना पिय सकता है इसका लगता अगर आप कियेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी की फंक्षिन इंप्रूब हो जाएंगे एविन आपका ट्रेटिनिन लेवल भी कम हो जाएगा तो दोस्तों मुझे उम्हीद आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वाकई आपको जानकर यह अच पसंद आपको मिलतेरे आपको जने वाएगा तो दोने वाएगा